Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बात करेंगे ये जो वैकेंसीज निकली है, ये यहाँ पे निकली हुई है, पब्लिक नोटिस यहाँ पे दिया हुआ है of district and session judge Barnala में ये वैकेंसीज निकली हुई है। आपको यहाँ पे बताया कि जो आपने एप्लीकेशन है, जो भी एलिजिबल कैंडिडेट लगता है कि हाँ जो इसके लिए एलिजिबल है, जो इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट करे, जैसे एज क्वालिफिकेशन, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। देन यहाँ पे लिखे कि steno typist and steno grade three की एडॉक बेसिस पे टोटल जो है एट वैकेंसीज रहेगी। यहाँ पे इन्होंने बता रखा है एट पोस्ट है, इनिशियली जो रहेगी सिक्स मंथ के लिए या फिर जब तक कि इस पर रेगुलर भर्ती नहीं हो जाती। एप्लीकेशन लिखा है कि स्ट्रिक्टली जो भी इसके साथ प्रिस्क्राइब परफॉर्मा है आपने वही सेंड करना है। उसके साथ साथ जो भी आपके मतलब यहाँ पे रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्स रहेंगे, जैसे आपका क्वालिफिकेशन का प्रूफ, आपका एज का प्रूफ, आपका कैटेगरी का प्रूफ, और उसके साथ साथ आपने टू रिसेंट पासपोर्ट साइज जो फोटोग्राफ है वो इसके एप्लीकेशन परफॉर्मा के साथ अटैच करके सेंड करनी है। उसमें से जो एक फोटोग्राफ है आपने जो भी इसका परफॉर्मा होगा उसके राइट अपर साइड पे आपने पेस्ट करनी है और सेकंड आपने इसके साथ पिनअप करके सेंड करनी है। देन यहाँ पे इन्होंने बता रखा है कि एप्लीकेशन जो आपने यहाँ पे एड्रेस दिया हुआ है कि the district and session judge Barnala के ऑफिस में तेरह अप्रैल पाँच बजे से पहले पहले जो है पहुंच जाना चाहिए। अगर आप चाहे तो रजिस्टर्ड पोस्ट भी कर सकते हैं, अगर आप चाहे तो यहाँ पे बाय हैंड भी सबमिट कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने डिटेलिंग दे रखी है कि कौन सी पोस्ट है, उसमें नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी रहेगी, आगे उसकी ब्रेकेज कितनी रहेगी, मतलब कैटेगरी वाइज। देन यहाँ पे उसका पे स्केल क्या रहेगा एंड क्वालिफिकेशन क्या चाहिए होगी। फर्स्ट ने दे रखी है स्टेनोग्राफर ग्रेड थ्री की एडॉक बेसिस पे टोटल जो है एट वैकेंसीज है, जैसे आपको ऊपर बताया गया था, जिसमें से जनरल कैटेगरी की यानी अनरिजर्व कैटेगरी की फाइव है, जो बीसी कैटेगरी की है उसकी वन है, जो एक्स सर्विसमैन जनरल कैटेगरी में आते हैं उसकी वन है, और जो यहाँ पे हैंडीकैप यानी पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के उसकी यहाँ पे वन वैकेंसीज है। फिक्स सैलरी यहाँ पे ना बता रखी है कि जैसे आपको इन्होंने पहले ही बता दिया अडॉक बेसिस पे यानी सिक्स मंथ के लिए या फिर जब तक इस पर रेगुलर भर्ती नहीं आ जाती, तो यहाँ पे इन्होंने फिक्स मंथली सैलरी या फिर जो भी यहाँ पे फिक्स किया गया डीसी बरनाला के द्वारा, तो वही आपको यहाँ पे पे किया जाएगा। क्वालिफिकेशन जिन्होंने मांगी लिखे कि या तो आपने bachelor of bachelor of degree की होनी चाहिए यहाँ पे, यानी आर्ट्स की होनी चाहिए, या फिर आपने बीएससी की होनी चाहिए या उसके इक्विवेलेंट कोई भी स्टडी की होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। इसके अलावा आपने जो है मैट्रिकुलेशन में पंजाबी एक वन ऑफ सब्जेक्ट जरूर पास किया होना चाहिए। Post will be basis on the base of, यहाँ पे इन्होंने बता रखे कि जो आपकी यहाँ पे एक आपका टेस्ट रहेगा, यहाँ पे लिखा है कि कैंडिडेट को एक टेस्ट पास करना पड़ेगा जिसमें उनकी जो इंग्लिश शॉर्ट हैंड में जो स्पीड है एट्टी वर्ड पर मिनट होनी चाहिए और उसका जो ट्रांसक्रिप्शन है सेम का तो वहाँ पे ट्वेंटी वर्ड पर मिनट चाहिए। इसके अलावा उनकी कंप्यूटर में प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए, जैसे आपको वर्ड प्रोसेसिंग, स्प्रेडशीट, इन सभी चीज़ों की प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए। द कैंडिडेट जो लिखे यहाँ पे उनका इंग्लिश शॉर्ट हैंड, जैसे यहाँ पे उन्होंने बता रखे इंग्लिश शॉर्ट हैंड टेस्ट और जो इनका कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट क्लियर करेगा, यानी आपके यहाँ पे इन्होंने बता रखा है स्टेजेस रहेंगी आपकी जो सिलेक्शन होगी। फर्स्ट आपका जो इंग्लिश शॉर्ट हैंड टेस्ट रहेगा, देन आपका कंप्यूटर यहाँ पे टेस्ट प्रोफिशिएंसी टेस्ट रहेगा, और जो कैंडिडेट इनके दोनों स्टेज यानी आपका जो English short hand test and computer proficiency test है उसे क्लियर करेगा, उसे क्वालिफाई करेगा, उन्हीं कैंडिडेट को यहाँ पे original testimonials and interaction की चेकिंग के लिए बुलाया जाएगा, यानी आपकी जो फाइनल डॉक्यूमेंटेशन रहेगी उसकी चेकिंग के लिए बुलाया जाएगा।
और जो सिलेक्टेड जो क्वालिफाइड कैंडिडेट रहेंगे उनकी जो लिस्ट रहेगी इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पे अब उसको जो है यहाँ पे मतलब डिक्लेयर कर दिया जाएगा। यहाँ पे लिखा है कि जो क्वालिफाइड कैंडिडेट की लिस्ट है और जो उन्होंने इंग्लिश शॉर्ट हैंड और उसके ट्रांसक्रिप्शन में जो मेरिट होएगी उसके बेसिस पे प्रिपेयर किया जाएगा। प्रेफरेंस दी जाएगी उन कैंडिडेट को जिनके पास जुडिशल डिपार्टमेंट का एक्सपीरियंस है। देन यहाँ पे उन्होंने बता रखा है आपके जो ओरिजिनल टेम्प जो भी आपके डॉक्यूमेंटेशन है उसकी टेस्टिंग एंड चेकिंग का स्केड्यूल क्या रहेगा। लिखे कि जो आपके टेस्ट का स्केड्यूल एंड वेन्यू रहेगा तेरह अप्रैल 2022 के बाद इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पे उसे नोटिफाइड कर दिया जाएगा। अभी इन्होंने कोई भी डेट्स इसके नहीं निकाले हैं, ये जस्ट इन्होंने बता रखे कि जब आपकी जैसे लास्ट डेट रहेगी उसके बाद इसको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। मेरिट बेसिस पे लिखे कि क्वालिफाइड कैंडिडेट जैसे इन्होंने बता रखा था आपका कंप्यूटर यहाँ पे शॉर्ट हैंड टेस्ट रहेगा, प्रोफिशिएंसी टेस्ट रहेगा, उसके बेसिस पे जो है कैंडिडेट को यहाँ पे ओरिजिनल टेस्टिमोनियल्स की चेकिंग के लिए बुलाया जाएगा। उन्हें कोई भी सेपरेट से लेटर नहीं दिया जाएगा। कैंडिडेट को इसकी ऑफिशियली वेबसाइट है उसे लगातार चेक करते रहना, कोई भी इन्फॉर्मेशन आएगी उसी की ऑफिशियली वेबसाइट पे आएगी। और एज आपकी जो काउंट की जाएगी एक जनवरी 2023 तक काउंट की जाएगी, यानी जो जनरल कैटेगरी के लिए इन्होंने बता रखी है जो कैंडिडेट है उनकी जो एज है अठारह से सैंतीस साल के बीच में जो जो रिलैक्सेशन है, जैसे यहाँ पे इन्होंने बता रखी है बीसी वालों को थ्री इयर्स की रहेगी, जो यहाँ पे हैंडीकैप वाले हैं उन्हें कैटेगरी के अकॉर्डिंग नहीं, यानी टेन इयर्स की रहेगी, जैसे आपको पता ही है उनके पास बट रेलिवेंट सर्टिफिकेट होना चाहिए, उन्हें ये बेनिफिशियल जो है तभी दिया जाएगा। यहाँ पे इन्होंने सेम बता रखी है कि जो यहाँ पे एट पोस्ट है स्टेनो टाइपिस्ट एंड स्टेनोट्रा, यहाँ पे ग्रेड थ्री की रहेगी, डॉग बेसिस पर रहेगी सिक्स मंथ के लिए या फिर जब तक इस पर रेगुलर भर्ती नहीं आ जाती। यहाँ पे आपको जो प्रिस्क्राइब परफॉर्म है आपने वही भेजना है। यहाँ पे भी इन्होंने सेम बता रखा है, एज बता रखी है क्या क्या रहेगी, फॉर डिटेल एडवर्टीजमेंट या फिर आपको एप्लीकेशन परफॉर्मा या सिलेक्शन प्रोसीजर या क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग कोई भी जानकारी चाहिए आप इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं। देन यहाँ पे इन्होंने कुछ मतलब इंपॉर्टेंट टॉक्स बता रखी है, जो ये नंबर ऑफ वैकेंसीज बता रखी है टेंटेटिव है, मतलब ये घट भी सकती है एंड बढ़ भी सकती है ड्यू टू एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन के कारण। और यहाँ पे लिखे कि कैंसिल भी किया जा सकता है, उनके मतलब कोई भी रीज़न हो सकता है एडमिनिस्ट्रेटिव, और उसके लिए जो है ऑफिस रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। नोटिस जो रहेगा इसके रिगार्डिंग इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे उसे जो अपडेट कर दिया जाएगा। यहाँ पे आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट चेक कर सकते हैं। और सेकंड पॉइंट इन्होंने दिया हुआ है कि जो प्रेफरेंसेज हैं, यानी जो भी कैंडिडेट इसके लिए सिलेक्ट होंगे उनमें से प्रेफरेंसेस उन्हीं कैंडिडेट को दी जाएगी जिनके पास जुडिशल डिपार्टमेंट में एज अ स्टेनोग्राफर का एक्सपीरियंस होगा। रिजर्वेशन पॉलिसी इन्होंने बता रखी है जो पंजाब गवर्नमेंट या फिर honourable high Punjab and Haryana high court Chandigarh के अकॉर्डिंग है वही की जाएगी। देन इन्हें लगता है कि अगर कोई भी कैंडिडेट इन्हें लगेगा कि रिजर्व कैटेगरी में जो कैंडिडेट है वो सूटेबल नहीं पाया गया, तो जो रिजर्व कैटेगरी की पोस्ट है, यानी जैसे इन्होंने पहले बता रखा है बीसी कैटेगरी की एक्स सर्विस, तो ये जो कैटेगरी अगर इन्हें लगेगा कोई भी कैंडिडेट इसके लिए सूटेबल नहीं लग रहा है तो ये जो पोस्ट है ये जनरल कैटेगरी को ऑफर कर दी जाएगी। और यहाँ पे लिखे कि अगर कोई भी कैंडिडेट अगर वो बीसी कैटेगरी से बिलोंग करता है या एक्स सर्विस मैन है या फिर वो हैंडीकैप है तो उनके पास एक रेलिवेंट सर्टिफिकेट होना चाहिए और वो आपने अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करना है, जो भी आपका परफॉर्मा रहेगा एनेक्सर सी में दिया हुआ है।
आपने उसके साथ इसकी जो सेल्फ अटेस्टेड कॉपी जो है अटैच करनी है। अदरवाइज लिखा है कि आपके एप्लीकेशन को जनरल कैटेगरी में ट्रीट किया जाएगा। देन यहाँ पे लिखे कि मैं अगर कोई भी कैंडिडेट इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को जो सेटिस्फाई कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि हाँ उसे सिलेक्ट कर लिया गया है। अंडरस्टैंड लिखे कि इसकी जो भी टर्म्स एंड कंडीशन, जैसे कि इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर है, कुछ भी इसमें इनको चाहे तो ऑल्टर भी किया जा सकता है, मॉडिफाई भी किया जा सकता है एंड इसमें कुछ भी चेंजेस किए जा सकते हैं। देन यहाँ पे यही लिखा है कि कैंडिडेट ने अपने जो भी रेलिवेंट डॉक्यूमेंट एप्लीकेशन परफॉर्म एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करने हैं, जैसे जो भी आप करेगा, अगर आपका एप्लीकेशन इनकम्प्लीट है या फिर इनकरेक्ट आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा हुआ है जो इसके परफॉर्मा में नहीं था या फिर आपने वो परफॉर्मा अटैच करे वो नहीं भरा हुआ है, तो आपके एप्लीकेशन को बिना किसी नोटिस के यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर आपका एप्लीकेशन तेरह अप्रैल दो हज़ार तेईस पाँच बजे के बाद बाद आता है तो आपके एप्लीकेशन को यहाँ पे सीधा यहाँ पे लिखा है कि मतलब रिजेक्ट कर दिया जाएगा। आपने अपना एप्लीकेशन अगर चाहे आप चाहें तो रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू भी सेंड कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो यहाँ पे बाय हैंड भी सबमिट कर सकते हैं। देन यहाँ पे लिखे कैंडिडेट को जब भी इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा तो उसको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके आने होंगे, कोई भी आपको टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा जब भी आपको टेस्ट या इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। देन यहाँ पे लिखे कि एक शॉर्ट हैंड और जो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट लिखे कि स्टेनोग्राफर ग्रेड थ्री की पोस्ट के लिए कंडक्ट किया जाएगा। जो भी आपके टेस्ट का या फिर इंटरव्यू का स्केड्यूल रहेगा वेन्यू का, वो इसके ऑफिशियली वेबसाइट पे लिखा है कि तेरह अप्रैल 2023 के बाद उसको जो है यहाँ पे अपलोड कर दिया जाएगा। कैंडिडेट को इसकी ऑफिशियली वेबसाइट जो है लगातार चेक करती रहनी है। तो यहाँ पे इन्होंने एनेक्सर सी में इसका एप्लीकेशन परफॉर्मा दिया हुआ है जो आपने यहाँ पे सेंड करना है। जैसे यहाँ पे लिखे कि post applied for no will be rejected, यहाँ पे आपने लिखना है कि आप कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, वो आपने यहाँ पे लिख देना है। जैसे आप यहाँ पे स्टेनोग्राफर ग्रेड थ्री के लिए कर रहे हैं तो वो आपने यहाँ मेंशन कर देना है। यहाँ पे कैंडिडेट ने अपना नेम लिख देना है, जो भी उनका नेम रहेगा। यहाँ पे जैसे राम सिंह है, यहाँ पे उनके फादर या हस्बैंड का नेम आ जाएगा, वो आपने यहाँ पे लिख देना है, रमेश चंद आगे। यहाँ पे आपने रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ है वो पेस्ट कर देनी है। देन यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी, यानी आपका क्या डेट ऑफ बर्थ है, और आपने इसके साथ इसका प्रूफ भी अटैच करना है। कैटेगरी आ जाएगी, आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो आपने यहाँ लिख देनी है। अगर आप रिजर्व से यानी अगर आप बीसी से या एक्स सर्विसमैन से करते हैं तो यहाँ पे आपने उसके अकॉर्डिंग लिख देना है। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से हैं तो आपने उसका जो प्रूफ इसके साथ अटैच करना है। नेशनैलिटी आ जाएगी कौन सी है, यहाँ पे आपने जो है अपने इंडियन नेशनैलिटी मेंशन कर देनी है। कम्युनिकेशन एड्रेस, कम्युनिकेशन एड्रेस वो एड्रेस होता है जहाँ पे आप मतलब कम्युनिकेट कर सकते हैं। एक तो आपका परमानेंट एड्रेस हो जाता है, कई बार कम्युनिकेशन एंड परमानेंट एड्रेस भी सेम हो जाते हैं। तो कम्युनिकेशन एड्रेस है कहीं पे आप अगर इनसे मतलब कम्युनिकेट कर सकते हैं जहाँ पे आप रह रहे हैं, वो वाला एड्रेस आपने यहाँ पे लिख देना है। देन यहाँ पे आपका कॉन्टैक्ट नंबर आ जाएगा जो मैंडेटरी है, यानी ये आपका बहुत ज़रूरी है, ये आपने ज़रूर यहाँ पे लिखना है। वर्किंग होना चाहिए एंड वैलिड होना चाहिए। ईमेल एड्रेस भी सेम आपकी ऐसी रहेगी, वैलिड एंड वर्किंग होनी चाहिए। यहाँ पे लिखे कि क्या पंजाबी मैट्रिकुलेशन में पंजाबी आपका वन ऑफ सब्जेक्ट आपने पास किया है।
देन अगर किया है तो येस आ जाएगा, वैसे ही इन्होंने मांगा हुआ है तो आपने यहाँ येस लिखना है। यहाँ पे आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आ जाएगी, वो आपने स्टार्ट कर देने। जैसे यहाँ पे ग्रेजुएशन की कौन सी यूनिवर्सिटी से की हुई है, कौन से ईयर में की हुई है, कितने मार्क्स सिक्योर किए हैं, टोटल मार्क्स कितने हैं, क्या परसेंटेज थी। अगर आपने उससे हायर में की हुई है then you can write here. Then यहाँ पे भी सेम आपकी वही डिटेल्स आ जाएंगी। देन यहाँ पे लिखे कि आपने जो यहाँ पे परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, यहाँ पे ग्रेडिंग नहीं, जैसे यहाँ पे लिखे कि आपका जो भी क्राइटेरिया रहेगा कंसर्न बोर्ड या यूनिवर्सिटी या फिर जो भी आपका है उसके आपने लिखे कि यहाँ पे उसको परसेंटेज में कन्वर्ट करके लिखना है। अगर आपके पास जुडिशल डिपार्टमेंट का एक्सपीरियंस है, जैसे यहाँ पे इन्होंने इस एडवर्टीजमेंट में पहले ही बता रखा है कि जिन कैंडिडेट के पास यहाँ पे जुडिशल डिपार्टमेंट का एक्सपीरियंस होगा उन्हीं कैंडिडेट को यहाँ पे परफॉर्मेंस दी जाएंगी। इफ यू हैव, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है then you can write here कि कौन से सेशन डिवीजन क्या कौन सी पोस्ट पे था एंड कब से कब तक था। अगर आपका एक से ज़्यादा में then you can write here, यहाँ पे आप सेकंड करके लिख सकते हैं कौन सी पोस्ट में था एंड आपको इसके साथ इसका प्रूफ भी अटैच करना पड़ेगा। एंड यहाँ पे भी आपकी क्वालिफिकेशन का आ जाएगा, यहाँ पे आपका टेंथ का आ जाएगा, ये सभी आपने इसके साथ प्रूफ अटैच करने हैं। यहाँ पे इन्होंने डिक्लेरेशन दे रखी है कि मैंने जो एडवर्टीजमेंट है उसकी टर्म्स एंड कंडीशन को अच्छे से रीड कर लिया एंड आई एग्री टू में कि मैं इन सभी से एग्री करता हूँ, जो भी मैंने इसमें अपने पर्टिकुलर्स भरे हैं वो सही है, मेरी नॉलेज के अकॉर्डिंग बेस्ट हैं। अगर कहीं पे भी ऐसा लगता है कि कुछ गलत पाया गया तो मेरे कैंडिडेचर को कैंसिल किया जा सकता है और मैं इसके लिए खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब लेता हूँ। देन यहाँ पे आपने कौन से प्लेस से आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे हैं, कौन सी डेट को भर रहे हैं, यहाँ पे आपने सिग्नेचर कर देने, ये आपका पूरा एप्लीकेशन परफॉर्मा रहेगा एनेक्सर सी में। इसके साथ साथ आपने एक अपनी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ है वो यहाँ पे पेस्ट करके सेंड करनी है। बाकी आपके जो रेलिवेंट डॉक्यूमेंट रहेंगे वो आपने सेंड करने हैं। तेरह अप्रैल 2023 से पहले पहले आपने अपना एप्लीकेशन जो है पाँच बजे से पहले पहले office of district and session जज इसके ऑफिस में पहुंच जाना चाहिए। अगर आप चाहे तो यहाँ पर रजिस्टर्ड पोस्ट भी कर सकते हैं, अगर आप चाहे तो बाय हैंड भी सबमिट कर सकते हैं।
यदि आपको इससे रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।